तो यह लो गाइस तो दिस इस वीडियो पर स्टांडर्ड नाइन्थ स्टेट बोर्ड लेसन वन डिजनिलैंड पैरिस पार्ट त्री गाइस अगर आपने पार्ट वन और पार्ट तू नहीं देखा तो प्लीज पहले जाके वो देखलो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे थोड़ा अगर ग्रामल टॉपिक सिखाए थी और इस वीडियो में हम एक्सरसाइज करने वाले हैं अगर आपको ग्रामल टॉपिक नहीं समझेगी तो आपको एक्सरसाइज कैसे समझेगा इसके लिए ठीक है तो टॉपिक्स वीर गूइंग तो कवर इन दिस वीडियो आड reading and translation of the chapter that is 1.2, 1.3 and 1.4 exercise that is 1.6 and 1.7 subscribe for more videos and share video with your friends now let's start with the video अच्छा तो 1.2 से start करता है 1.1 हमने पाग 2 में किया था ठीक है comment exprimal says preferences मतलब how to express one preferences जो प्रफेरल से पॉर्टाबल मतलब I prefer this phone जो वूद्रे से रूज है लेवर मतलब I would like this lipstick जयाए नेंज हैंज हैंजाए मतलब I am hungry I would like a sandwich 1.3 मतलब 그 लेश डावरिशमागें नर पारेस मतलब entertainment in paris परीस एंす पारेस more then the bell wills du monde मतलब, परश एस प्रफ ने प्रें नियुटिफ्ट इस मॉडर्ण आफ लिग राविश प्रेंशें त्रींशें में ले ओसी मॉड़न Within an challenge, it offers entertainment to everyone and especially to children. लापक देस्त्रेट इस थाइट ए स्थ दिस never mindχ़ दिस दिस दूडन दिस तडक्रेक्ष ऑथी स Chemamp लापक देस्त्रेट्पस अदिस ग्लंड सप प्र इस दिस जूस इलियर ऑसी लापक दिस फैनलियर दिस जूस मतलब तर इस बाक देस फिनल्स औ जूस पुला फैमली अध्लेस एंफंत इल्या सुवंत देस एंट्रेस लिप्रस एद देस प्रिक्ष बा मतलब for the family and children there is often free entry and discount रेस्ते एं फ्रेल देस प्रोजेक्स मतलब one needs to make plants अब 1.4 करते हैं that is vocabulary of fast food sandwich देखो masculine है M मतलब sandwich को sandwich ही बोलते हैं ठीक है clock cream monsieur वो भी masculine है that is a type of sandwich ओक है hamburger मतलब hamburger pizza देखो feminine है ठीक है मतलब pizza frites मतलब french fries feminine है और बहुत सारे इसके लिए plural P लिखा है ठीक है नेक्स देखते है Lays, Geoks and Disneyland मतलब the games at Disneyland Montagne Rose feminine है ओक है मतलब Laurel Coaster मैंनेगनी मतलब merry-go-round expression the toms मतलब expression of time एत्रह एं आवंस मतलब to be early एत्रह एं लो यर्ड मतलब on time एत्रह एं रेताड मतलब to be late ओ सर लो बस यहाँ पे ना e आएगा ओ एं लो बस e-s-t ठीक है यहाँ पे ओ एं लो बस मतलब where is the bus sylvean एं और avion मतलब sylvean is early sylvean एं लो यर मतलब sylvean is on time sylvean एं एं रेताड मतलब sylvean is late अच्छा तो अब next देखो expression आवेक लव वर्ब अववाड मतलब expression with अववाड वर्ब अववाड सौफ मतलब to be thirsty अववाड फिम मतलब to be hungry तो इसको आप बताओगे कैसे ज्याई सौफ मतलब I am thirsty जबुवा दल यू मतलब I drink some water ज्याई फिम यह इसके लिए हैं मतलब I am hungry जब मौंज a sandwich मतलब I eat a sandwich अववाड शौद और अववाड फ्रौद दोनों एक दूसरे के opposite हैं अववाड शौद मतलब to feel hot और अववाड फ्रौद मतलब to feel cold हुएन आपोजेट्स एं एत्ते हैं on a shod मतलब in summer one feels hot एं ही वेड on a fraud मतलब in winter one feels cold ठीक है मैं आपको कुछ एक्ष्ट्रा भी दिखाती हूँ अवाड expression यह देखो, first वाला हमने देखा, second भी देखा, third वाला देखो aware, pure the, मतलब to be afraid of तो इसको sentence में यूज कैसे करने का news are wants, pure the serpents, मतलब we are afraid of snakes fourth वाला देखो, aware, short वो हमने देखा, fifth भी देखा sixth वाला देखो, aware, raison, मतलब to be right मा मेर अत तुजूर्स, raison, मतलब, my mother is always right seventh देखो, aware, thought, मतलब, to be wrong इस अंत जैमे, thought, मतलब, they are never wrong eighth वाला देखो, aware, बेसं, the, मतलब, to be necessary, in need of उसके लिए sentence, इस अंत तुजूर्स, बेसं, the, अर्जेंट, मतलब, they are in need of money aware, age, मतलब, age, जैं, सीज, आंस, मतलब, I am sixteen years old मतलब, ये सारे जो expressions है ना, वो aware verb लेंगे, aware expression का मतलब, ये देखो aware verb है ना, हर जग पे, always, ठीक है, I hope आपको समझाओगा, अब next देखते है topic देख लो, इसके बाद हम exercise करेंगे, ये topic ना, 1.5 में था, पर ये reading on translation में ही आता है ना, इसके लिए मैंने आपको यहाँ पर ही सिखाया है, और ये ना, आपको exam में आने नहीं वाला, ठीक है in, दो, पारिस, मतलब, in, पारिस, दो, पैलिस, इल्लिया, यून, रूई मैं पहले पूड़ा बोलके बताते हूँ, बाद में पूड़े का translation दोँगी, ठीक है दो सेट रुई, इलिया यून मेज़ा, दो सेट मेज़ा, इलिया यून एस्केलेर, दो सेट एस्केलेर, इलिया यून शॉंब्र, दो सेट शॉंब्र, इलिया यून ताबल, सूर सेट ताबल, इलिया अन तापीस, सूर से तापीस, इलिया यून केच, मतलब In Paris, there is a street In the street, there is a house In this house, there is a staircase In this staircase, there is a bedroom In this room, there is a table On this table, there is a carpet On the carpet, there is a cage In this cage, there is a nest In this nest, there is an egg In this egg, there is a bird बस इतना ही था अब 1.6 करते है, that is exercise अच्छा तो गाइस, exercise स्टार्ट करने के पहले हम थोड़ा सा ग्रामल टोपिक का रिविशन करतेंगे तो comparative degree में क्या होता था? Subject, plus verb, plus, blur, Aussie या मोवा लगाने का Plur मतलब more than, Aussie मतलब equal, मोवा मतलब less Plus, adjective, plus, curve बड़ाबर और यह अपने को by heart learn करने को बोला था मैंने बॉका मिलियर होता है और इन सब का यह सब होता है ठीक है और मैंने प्रॉपर डीटेल में आपको पार्ट वन में बताया था अब यह हम exercise करेंगे यह सिफ थोड़ू सा रिविजन ले रही हूँ subject plus verb plus लर लेज में से कुछ भी plus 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 adjective the due लर लेज में से कुछ भी ठीक है plus मतलब mode, more मतलब less बस इतना ही फड़ा कही है superlative degree और उसमें भी देखो same इसका ना यह same होगा ठीक है पर यहाँ पर यह लर यहाँ पर लेज आएगा यहाँ पर लाएगा, यहाँ लेज आएगा यह देखो ism in ¿von नहीं आः था? ठीक है समझा तो नों का difference और यहाँ पर यहाँ पर देखो ल ला यहाँ कुछ नहीं है और यहाँ पर देखो यह नहीं है पर देखो यहाँ पर, sorry यहाँ पर देखो लला लेजर द्यू दला यह है ठीक है अब exercise करते है तो first question क्या है अपना एक्रीवे लेज प्रेफरेंस सुईवेंस और comparative मतलब rewrite the following sentences in the comparative अब first देखो उन्होंने example देके समझाया है ल त्रेन एं डाश तो क्या आएगा प्लस का symbol है मतलब प्ल आएगा बड़ाबर रपीडे dash ल बस मतलब ल ट्रेन ए प्ल और यहाँ पर second dash के जगह पर क्या डालेंगे कर यह देखो हम लोग नहीं यहाँ पर देखा था यहाँ पर कर डालेंगे एग्जेक्टिव के बाद और इसके पहले इन में से कुछ तो हम लोग ने प्ल डाला क्यों महाँ पर क्यूंकि महाँ पर प्लस का sign था ओके ठीक है इसका मिनिंग क्या होता है अब फर्स्ट क्वेश्टन देखो यहाँ पर किसका sign दिया है is equal to मतलब Aussie आएगा और यहाँ पर भी एक blank होगा महाँ पर कर आएगा तो इसका मिनिंग क्या होता है अब सेकेंड क्वेश्टन देखो यहाँ पर प्लस का sign है तो क्या है अब सेकेंड ब्लांक में क्या होगा तो इसका ट्रांसलेशन क्या होगा अब क्वेश्टन नमबर थर देखो इसी क्वेश्टन का sign है तो क्या है और सेकेंड में हमेशा कंपरिटिव में कर इसका मीनिंग क्या होता है मैं फॉर्थ क्या होग होगा मैनिस मतलब क्या लेस ठीक है और सेकेंड ब्लेंक में हमेशा कर इसका मितलब क्या होता है इसका अमोंट धेंग तेंग अहरण गी अब क्या होगा इसमें क्या है plus plus की सिंबॉल है इसके लिए plus और second इसमें हमेशा कहाँ और तो इसका मिलिंग क्या होता है books are bigger than newspapers अब question number 2 देखते हैं अब इसमें क्या करना है आपको आपको पहले से comparative degree में दिया हुआ है आपको उसको superative degree में change करना है ठीक है For example, उन्होंने जो example दिया है, वो देखते है The elephant, ape, the ground, cur, lace, otras, ennemox, the latere मतलब, the elephant is larger than other animals on the earth तो अब comparative से superlative में लाना है तो comparative और superlative में difference किया है यहाँ पर यह आता है comparative में वो नहीं आता, यह देखो लालेज नहीं आता, और ending में कर के जगर पे de family आती है, बड़ाबर तो बस वह यह add करना है ला के पहले हम क्या use करेंगे ला क्यों क्योंकि masculine elephant है ठीके, इसके लिए देखो masculine adjective यूज़ किया है अगर feminine होता तो ground यह आता, ground के पीछे ठीके, इसके लिए यहाँ पे भी हम ला यूज़ करेंगे, ला यूज़ नहीं करेंगे ठीके, एक्जेक्टिव के बाद यह देखो एक्जेक्टिव के बाद इन में से कुछ भी तो क्या आएगा from other animals मतलब हम सबके साथ कंपेल कर ले तो देज आएगा plural form ठीक है तो अब उसका translation क्या होगा the elephant is the largest animal on the earth I hope आपको यह example समझाओगा अब next और जितने देखते जाएंगे न आपको topic उतना clear होते जाएगा अब second question देखो तो क्या है ला पिज़ा ए प्ल पॉप्यूलेर कर लेज ओत्रेज फास्फूड तो प्ल के पहले ल, ला या कुछ आएगा तो हम क्या डालेंगे ला क्यों क्योंकि पिज़ा फेमिनाइन है है ना यह देखो answer देखो ला पिज़ा ए ला प्ल पॉप्यूलेर यहां तक सेम रहेगा बाद में हम देख डालेंगे कर को निकालके कर को निकालके कर लेज ओत्रस को निकालके देख डालेंगे इसका translation क्या होता है पिज़ा इस मोल पॉप्यलर देन अदर फास्ट फूड बड़ाबर तो अब हम जब चेंज करेंगे दो उसका क्या होगा पिज़ा इस दे मोस्ट पॉप्यलर फास्ट फूड ओके अदर डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो कंपेरिटिव था इसके लिए अदर डाला था ओके इसके लिए अत्रस भी निकाल दिया यह देखो ओके अब सेकेंड देखते हैं रुको मैं एरेस कर देती हूँ सेकेंड देखो सेस क्रेप सौंट मोवा सेस कर तूस्त लेस अत्रस क्रेप इसका ट्रांसलेशन क्या होता है इस पैनकेक और चीपर धिन और अर्डर पैनकेक ञऽिक है? तो मौवा के आगे क्या लगेगा? कुछ तो लगेगा लेज लगेगा क्यों? क्योंकि यह प्योरटल फॉर्म में है है नあー को को निकालके यह देखो, वो सब को निकालके सिर्फ देज डाला है यह सब को निकाल के सिर्फ यहां पर देज डाला है क्यों क्योंकि comparative degree है तो इसमें comparison दिखाने की जरूरत नहीं है then other superlative degree में उसका translation क्यों होगा this pancakes are the cheapest of the pancakes ठीक है other पताने की जरूरत ही नहीं है I hope आपको समझा होगा ठीक है तो अब थर्ड क्वेस्टिन देखो मैग दो ए ल यहां पर क्या आएगा ल आएगा बड़ाबर frequent ते कर लेज ओत्रस यह निकाल के क्या डालोगे देज डालोगे ठीक है competitive degree में उसका translation क्या होगा मैग दो is more frequent than the other restaurants in this area और superlative में देखो अब चेंज करेंगे तो यहां पर लो आएगा और यहां पर देज आएगा बड़ाबर इसको निकाल के ए ना तो अब उसका translation क्या होगा मैग दो is the most popular restaurant in this area ओके अब फोर्थ क्वेस्टिन देखो ल मॉन्थ एवरेस्ट ए यहां पर लो आएगा प्लर हॉथ को लेज उत्रस को निकाल के दे जाएगा सॉमेंट द्यू मॉन्थ मतलब माउंट एवरेस्ट इस हाईर देन दे अधर पीक्स इन दे वोल्ड तो अब सॉमेंट द्यू मॉन्थ इस तो उसका मीनिंग क्या होगा माउंट एवरेस्ट इस दे हाइश्ट पीक इन दे वोल्ड ठीक है अब लास्ट क्वेस्टन देखते हैं फिफ्ट ला लोड एपल यहाँ पर आएगा ला कर लेज ओत्रस निकाल के देज डिवरेज एंफ फ्रांस मतलब ला लोड इस लाजर देन दे अदर डिवर्स इन फ्रांस तो क्या आएगा अब सुपर्लेटिव में ला लोड एज यहाँ पर लाएगा ला लोड देज आएगा बराबर लिवर्स दे फ्रांस मतलब ला लोड इस दे लाज़िस्ट ओफ दे रिवर्स इन फ्रांस ठीक है अब क्वेस्टिन नमबर त्री देखते हैं इसमें ना बस आपको करेक्ट उप्शन के ऊप्षन इन तीनों में से चुनद नए तो इसमें करेक्ट उप्शन क्या है यह क्यों क्यों कि मैं इसकी लाइन प्यॉडल है तो यह आएगा ठीक है अगर यह फैमिनान होता ना तो ए और स्थिए लाइन इसके लिए उली और प्यॉडल है मतलब सिफ एस second question देखो ओके इसका meaning क्या होता है less jerk sound मतलब the games are interesting अब second question देखो set chase मतलब feminine है और singular है ठीक है says होता ना तो प्याडल होता बड़ा बड़ पर feminine singular है इसके लिए bass वो single form क्या होता है BAS और इसका feminine बनाना होता होता है S double the consonant and add E बड़ा बड़ा अगर आपका feminine topic clear है तो आपको ही आणाम से आजाएगा तो इसे क्या बोलेंगे इसका translation this chair is low अब third question देखो feminine है वापेस देखो ठीक है तो ये आएगा तो इसका translation क्या होगा this card is very expensive अब fourth question देखो नौत्र साल एं manager एं large क्यों क्योंकि में इसका पहले translation देखो our dining room is large मतलब wide यहाँ पर a है ठीक है est sound होता ना तो अपन प्यॉर्ण फॉर्म लेते हैं पर est किसके लिए होता है एत्रवर्ब में इल ए बड़ाबर इसके लिए singular है इसके लिए large है लिया समझा आपको यहाँ पर direct subject pronoun नहीं दिया तो verb को देखने का फिर सोचने का कि वो verb किस subject pronoun के साथ जाता है और वैसे भी आप सोच सकते हो कि singular है या plural है अगर आपको नहीं समझ रहोगा तो अब question number 5 देखो nos professor sonth sonth है वहाँ पर क्याता ए था मतलब यह plural form है il sonth बड़ाबर तो plural form वाला टिक करो I hope आपको यह समझा होगा इसका translation क्या होगा are teacher are smart अब question number 4 देखते हैं अब question number 4 करते हैं इसमें क्या करना है put the following sentence in the feminine अब feminine यह topic मैंने part 2 में सिखा ही अब मैं हर एक चीज का division देती रहूंगी तो यह video बहुत लंबा हो जाएगा ठीक है तो अगर आपको feminine नहीं आता तो पहले प्लीज जाके वो देख लो तो यह आपको यह समझेगा ठीक है तो अब यह start कलते ilka क्या होगा L अ तो same ही रहेगा the bond's note भी same ही रहेगा ilka L udx x होगा तो उसको ending में s e डालने का बड़ाबर तो first question क्या था question क्या था he has good crates he is happy ठीक है तो उसका feminine feminine form क्या होगा she has good crates she is happy okay अब second question देखो Sir Seth Ler novel actor the sir flim तो उसका क्या होगा उसका meaning क्या होता है he is the new actor in this film Sir Seth का Sir Seth लाएगा Le novel का novel होगा मैंना आपको special adjectives में यह सिखाया था actor का actress the sir flim यह noun change नहीं होता noun masculine होगा तो masculine ही रहेगा noun change नहीं होगा ठीक है तो she is the new actress of this film ओके अब थर्ड question देखो Seth Etudeon का Seth CET का CETTE Etudeon के पीछे एक E L A L का LA L L June इंडिंग में यह आता है इसके लिए वो चेंज नहीं होगा दर्सा क्लास भी चेंज नहीं होगा क्यूंकि वो ना होन है तो question का मेनिंग क्या था This student is the youngest in his class तो उसका feminine form क्या होगा This student is the youngest in her class Okay अब question no.4 देखो Tien's L A O C Grond का 100 पैर मतलब Tien's L A O C Grond का 100 पैर L का L Tien न किसी का नाम है तो वो तो change नहीं होगा Question क्या है Tien He is as tall as his father तो क्या होगा Tien She is as tall as her mother तो इल का L A O C Grond Grond के पीछे एक E आएगा क्योंकि एग्जेक्टिव है कर का कर आएगा 100 का सा होगा यह possessive एग्जेक्टिव में आपको था पैर का मैर होगा बराबर फादर मधर ओके तो अब question no.5 देखो इल्स रेकॉंत्रेंट और एंशियन आमी मतलब दे मीट अन ओल्ड फ्रेंड तो दे इल्स का एल्स रेकॉंत्रेंट सेम रहेगा वो वर्ब चेंज होगा पर वर्ब काट अ यह सेम है ना इल्स रेकॉंत्रेंट सेम है ना वैसे ही रेकॉंत्रेंट रेकॉंत्रेंट सेम है समझाओगा आपको अ का यून एंशियन डबल दो कॉंसोनेंट एंड ए बड़ाबर मे का मे एक ए डाल दिया ओके अब question no.5 करते question no.5 में क्या करना है आपको give the opposite of the underlined words and rewrite the sentence ठीक है अब question देखो sir sent a bank bus मतलब it's a low bench तो उसका क्या होगा it's a high bench bar का opposite क्या होता है hot high bar मतलब low और hot मतलब high ठीक है अब next question देखो L प्रेफेल है ला पतीत house मतलब she prefers a small house तो small का opposite क्या होता है ground feminine है तो feminine आएगा E G, R, A, N, D E okay feminine था ना petite okay तो यहाँ पे भी sorry यहाँ पे भी petite डालोगे तो she prefers a big house third question देखो यहाँ पे देखो set a maison a a ground garden यह देखो यह मैस्केलाइन फॉर्म है यहाँ पे देखो feminine फॉर्म था एक E था यहाँ पे एथा इसके लमाँ पे भी E डालो okay यह मैस्केलाइन फॉर्म है तो ground का पतीत हम लोगे पतीत का opposite ground होता है तो ground का opposite भी पतीत ही होगा बड़ाबल तो इसका opposite भी क्या होगा पर मैस्केलाइन फॉर्म E नहीं आएगा तो इसका मीनिंग क्या होता है this house has a large garden इसका मीनिंग और इसका मीनिंग this house has a small garden ओके अब question no.4 देखो संगारसाँ एं means मेस इल एफॉत मतलब this boy is thin but he is strong तो इसका opposite क्या होगा संगारसाँ एं गड़ाँ में इल एफाबल मतलब this boy is fat but he is weak ओके अब question no.5 देखो मतलब means का opposite क्या हुआ है यहाँ पे grow और fabule का fourth ओके अब question no.5 देखो ला दाइलेक्ट्रिक्स है जून, जून मतलब young तो उसका क्या होगा old बड़ाब मतलब the headmistress is young तो उसका क्या होगा the headmistress is old इसके लिए आपको opposites आने चाहिए ठीक है अब question no.6 देखते हैं इसमें क्या करना है लेलेज लेज फ्रेज़ेज दला कॉलन A आवेक ला बॉन response दला कॉलन B मतलब connect the sentence in column A with the correct answer from column B तो सबका पहले translation देख लेते हैं तो आपको समझ जाएगा फर्स्ट क्या है इल यहां और मैच दर क्रिकेट देमिन मतलब there is a cricket match tomorrow सेकेंड नूस एमोंस बुकुब पैरिस मतलब we love पैरिस very much फर्ड दिदियर लेकॉंत्र जियन और आमी मतलब दिदियर means जियन और फ्रेंड फूर्थ रूचा अदॉर्ड ला बाडबे आं पापा मतलब रूचा लवे कॉटन कैंडी यह देखो ला बाडबे आं पापा मतलब कॉटन कैंडी फिफ्ट त्यू वियां आवेक नूस मतलब are you coming with us यहाँ पे सालूत मतलब हाए ओयवा मतलब where are you going सरसेत व्रे मतलब it's true वी वियां सूर मतलब yes of course मियां मतलब yummy yummy तो फोट का यह होगा बराबर लुचा लव्स cotton candy yummy yummy ठीक है फिर्स्ट का देखो इलियां और match the cricket tomorrow there is a match of cricket tomorrow तो क्या होगा it's true तो C आएगा बराबर सेकेंड लिखो news amounts bookoo Paris we love Paris oh yeah wow let's go ओके थर्ड का क्या होगा दीदियर लेकां त्रे जीन और आमी मतलब दीदियर met a gene met gene a friend तो क्या बोलेंगे वो लोग hi salu मतलब a आएगा ठीक है और fifth का त्यू वियां आवेक नूस मतलब are you coming with us तो उसका क्या आएगा yes of course मतलब d आएगा ठीक है I hope आपको ये question समझाओगा आप next question देखते हैं question number seven देखो एक्रिवेस five phrases sure was good at was preferences मतलब write five sentences about your taste and preferences अन्होंने एग्जांपल में देखो क्या दिया है je aim voyager and train मतलब I like to travel by train यूतिलेश लेश मोट अथलेश एप्रेश एप्रेशन सुवेंज अदमिर अदोरल प्रेशर अदमाइ मेर बीए अदेशर मतलब use the following words and preferences love, adore, prefer, love, well, hate तो अब यह मैंने आपको एग्जांपल दिया है आपको अगर आपके वेश से कुछ इल्लग लिखना है तो आप लिख सकते हो ठीक है je aim jewel on tennis मतलब I love to play tennis je adore फैला नताशन मतलब I love swimming je prefer I love cinema मतलब I prefer to go to cinema je aim बियां लाग क्वीजी शिनोई मतलब I like Chinese food je deteste la routine मतलब I hate routine अब next question देखते है question no.8 इसमें आपको पते हैं क्या करना है match the sentences in the bracket to the correct image warm accents मतलब happy holidays मैसी बुकूप मतलब thank you very much ज़ताँ अपरी मतलब please अब ये देखो आपको ये photo देखके समझ में आ रहा होगा ये किदर vacation पे जा रहा है तो आपको ये पहले से दिया था you too तो वो क्या बोलते होंगे once vacations मतलब good holidays या happy holidays next देखो ये आपको पहले से दिया था ये आपको डालना था ठीक है तो वो क्या बोलता होगा thank you for the gift तो ये क्या बोलेगा you are welcome उसका मतलब French में क्या होता है ज़ता ए प्री और next question देखो felis itasua मतलब congratulations तो ये क्या बोलेगा thank you so much ओके अच्छा तो अब next question देखो complete is less phrases suvents मतलब complete the following sentences first question देखो less sept juice दला सामन सौन्थ तो उसका अंसर क्या लिकोगे लुन दी, मार दी, मेक्रे दी, जीू दी, वंद्र दी, सामे दी, दी, मौन्च मतलब the seven days of the week are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday guys ये question ना ऐसे questions ना question answers form में भी आपको exam में आ सकते है देखो question number one या कोई तो question आपको लेता है ना question answers का उस form में ये question को convert करके आपको questions आ सकते है ठीका तो दोनों वे से prepare लेना okay ji-ans तो यहाँ पर quatars लिखा है मतलब I am 14 years old third question the x monuments in Paris south-west अप कोई भी दो लिख सकते हो मैंने यहाँ पर Eiffel Tower on Notre Dame लिखा है मतलब two monuments in Paris are मैंने बोला ना ऐसे questions आपको questions आं से form में आ सकते है ठीक है तो वैसे prepare लेना ये पाचो के पाचो fourth question अजूद भी sir said dash मतलब today is तो फिर यहाँ पर Saturday 14th July लिखा है आप अपने इसाप से change कर सकते हो okay fifth question air dash ill faith fraud मतलब in dash it is cold तो in winter तो हीवेल लिखा है okay हीवेल को winter बोलते है अब next question देखो question no.3 इसमें आपको क्या करना है translate the following text in English दो लास साले देख्लास देख्लान इल्या देख्लास पुल लेस एतुदियंस मतलब in करना देख्लास लग्लास लास्लोम there are tables for the students इल्या आप्थर इतयु शेस पूल लेस्प्र साथ्चर मतलब there is a desk and a chair for the professor लेस्प्र साथ्चर दो करन लेस्प्र सोचर मतलब करना जेख्र करस्चर is french इल्सा आ पयल Mr. Renoir मतलब, his name is Mr. Renewal. इल्या एं ताबले नौर्ड और मूर्ड आवेक देस क्रेस एत एं शिफ़ॉ मतलब, there is a blackboard on the wall with chalks and duster. इल्या और सी यून कार्थ एत देफ्रांस एत एं एं एम्प्लोई दू तॉम पॉला सामन. मतलब, there is also a map of France and timetable of the week. इल्या शिक्स फिल्स एत सांग गार्शं दॉला क्लास. मतलब, there are six girls and five boys in the class. लेज एतुदियंत, लेज साइंस, लेज माथमेटिक्स, ले एंगलेज, ले एलिमांगनी, ले फ्रोशे, ले हिस्तॉरी, एतला, जियोग्रफी. मतलब, the student study, science, math, English, German, French, history and geography. करन, आमी, बिया, लेज, मैथमेटिक्स. मतलब, करन, लाइक्स, मैथमेटिक्स, अलोट. गाइस, आपको ऐसे questions आ सकते हैं, इस पेसे, कि आपको कौनसे subject पसंद है, question answer के format में, या आपके school में कौनसे subjects पढ़ाई जाते हैं, ऐसे. और आपकी teacher को पूछो, वो आपको question answer के list देगी, और वही learn करके जाओ. ठीक है, कभी भी question answers एकदम अच्छे से learn करो, उस option में मत छोड़ना, क्यूंकि वो scoring part रहते हैं. ठीक है? अब next question देखते हैं. अच्छा, तब question number 11 देखो. अब question number 11 में क्या करना है? आपको crossword solve करना है, simple. मतलब यह जो underline दिया है ना, वो आपको खुद से लिखना था, पर मैंना आपको दे दिया है. ठीक है? ल क्रेयों न एस पा लॉंग, ल, ए, डाश. इसका मतलब क्या होता है? दपेंसिल इस नोट लॉंग, इट इस, तो क्या होगा? आपको short होगा, बड़ा बड़, तो short को French में क्या बोड़ते है? कूत, तो आपको बस यहाँ पर कूत लिखना है, समझा? नेक्स्ट क्वेशन देखो, ल पैलेस न ए पा पतित, ल, ए, डैश. मतलब, the palace is not small, it is, तो क्या हैगा? या तो large आएगा, तो large को French में क्या बोलते है? ground, तो आपको ground लिखना है, तो for horizontal, यह देखो, ठीक है? देखो, अगर आपको translation एकदम अच्छे से आप चाहते हो ना, कि आपको translation अच्छे से आए, तो आपको उसके लिए vocab अच्छे से करना पड़ेगा, और जो हम लोग chapter का translation करते है, तो वो आपको ध्यान से सुनना होगा, तो यह आपको exam में भी हर एक चीज़ को translate करने को खुद से आएगा, समझा, इसके लिए मैं बोलती हूँ कि जो vocab है, वो एक बार भी ना देखे, इंग्लिश में लिखो feminine है या masculine, इसके लाइन वो भी लिखो साथ में है, ठीक है, अब नेक्स क्वेशन देखो, Catherine A. Bell, Jean A. Dash, मतलब, Catherine is beautiful, Jean is handsome होगा, बड़ा पर Jean लड़के का नाम है, Kathleen लड़की का नाम है, तो 6 पर horizontal, बौ, ओके, यह special adjectives में आपने पढ़ा होगा, नाया handsome बुड़ा में है, ठीक है, अब नेक्स क्वेशन देखो, vertical, The Times of India, Il A. Dash, मतलब, The Times of India is a journal, newspaper है, बड़ाबर तो बस journal लिख दो, ठीक है, नेक्स क्वेशन देखो, लब एलो, न एस पा, काले, Il A. Dash, मतलब, The ball is not square, it is, Of course, round, तो round को फ्रेंच में क्या बोलते है, round, लिख दिया, ठीक है, आपको ना vocab एकदम अच्छे से करनी है, मैं, बहुत बार बोलती हूँ, पर वो बोलने का एक रीजन है, ठीक है, vocab एकदम अच्छे से पढ़ो, Okay, masculine है, feminine है, तो अब जब ट्रांसलेट करोगे, आपको एकदम अच्छे से समझेगा, Okay, प्लीज vocab अच्छे से करो, ठीक है, अब नेक्स क्वेशन देखो, इसमें आपको क्या करना है, चीज़ें फाइन करनी है, अब यह तो आप खुद से कर सकते हो, तो देख लो, ठीक है, मैं आपको दो सेकंड के लिए यह देखा, तो फिलम नेक्स क्वेशन पर जाते हैं, अच्छा, तो गाइस, अब 1.7 कलते हैं, इस सिविलाइजेशन, फ्वेशन नमबर 13 जो है न, एक्सरसाइज में, वो सेल्फ स्टड़ी है, तो मैं आपको वो बता नहीं रही, ठीक है, तो उसी के साथ अपनी एक्सरसाइज कंपलीट होती है, अब हम लोग सिविलाइजेशन करते हैं, 1.7, पैरिस, एंशियन, मॉर्डन एथ अम्यूसन, मतलब, पैरिस, अंशियन, उस्पूर साथे कीष्णी, पैरिस, इलन, इलन, बेल्स, विल्स, दूमन, मतलब, पैरिस इस वन उस्पूरी नोस्पूरीवटो मॉर्ण, पैरिस, सेस् जूमिibileciu, ऑन्यूंस, कॉम, ल्ह तुल, आफियन, ल्च्रीप्रुम्रु ल्च्त्र जीर्ज्टुम्रुण्व चर्च पॉंप्धव ल्वॉसी दो लूवर सूलेबरी मतलब इस इंसेंट और नौनमेंट्स like Eiffel Tower ल्च्त्रुम्रुण्पुम्रुण्रुण्टुम्रुण। ल्च्ट्रुण। लूवर्य। यूजिए यूटरस दिवर्थिजमींट्स और्सेंट यूज यूजसी शायक एथे देपाव थूसंट तो परीज अजिए दिज बूसंट आ रंडरे वोस् इंपूर्त पूले लेश पारिशियन यूजूजूर्ण तरीनियूर्स निर्थ नियूजूर्ण परीजिए लिखी important meeting place for the parisians La Ville Lumière Compte says parks the lorries theme parks says jardins garden at says ponds bridge superb scum the days bijouks unix ui sasant says vires autos the city of light counts on its theme parks garden superb bridges like unique jewelry yes the are the true trump cards anyhow आपको लातुराफिर और ला पिरामिद लूवलर का photo दिखा है तो इसी के साथ हमारा chapter 1 complete होता है okay I hope कि मैंने इस वीडियो में आपको जो सब भी सिखाया है आपको सब कुछ एकदम अच्छे से समझ गया है और अगर आपको कुछ भी doubt है तो बिंदास comment section में डाल दो मैं उसे solve करने की ज़रूर कोशिश करूंगी और गाइस अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा तो like the video, share the video with your friends and subscribe the channel thank you so much for watching this video झाल like